जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, indian airforce यानी भारतीय वायुसेना के तरफ से आप सभी के लिए न्यू वैकेंसी जारी कर दिया गया है। और आप सभी को बता दें कि ये वैकेंसी केवल अगर आप दसवीं पास है, केवल दसवीं पास है, टेंथ पास है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे पोस्ट है, M T S, L D C, clerk, इसके अलावा ट्रेडमैन, कुक और काफ़ी सारे इसमें पोस्ट है। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि इस भर्ती के अंतर्गत एज लिमिट भी काफ़ी दिया गया है, यानी कि अगर आपका भी एज 18 से 30 वर्ष है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि मिनिमम 18 और मैक्सिमम 30। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी इस भर्ती के बारे में मिलने वाला है और कौन-कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, सभी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को SCRIBE नहीं किए हैं तो चैनल को SCRIBE करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा वैकेंसी का ऑफिशियली notification. और आप सभी को बता दें सबसे पहले कि ये जो वैकेंसी है आपको ऑफलाइन है, यानी कि ऑफलाइन इसका फॉर्म जो है अप्लाई करना है। और ऑफलाइन अप्लाई कैसे करना है आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे तथा इसका ऑफलाइन फॉर्म भी दिखाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इस भर्ती की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं जो ये वैकेंसी है ये ग्रुप सी पोस्ट के लिए है और यहाँ पे काफ़ी सारा पोस्ट है, मैं आप सभी को यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो पोस्ट है एमटीएस का है, मल्टीटास्किंग स्टाफ। और इसमें जो क्वालिफिकेशन है यहाँ पर देख सकते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताया गया है मैट्रिकुलेशन, यानी कि मैट्रिकुलेशन का मतलब हुआ टेंथ पास। अगर आप टेंथ पास है किसी भी बोर्ड से तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं एमटीएस के लिए, जो कि indian airforce के अंतर्गत है। और ये जो है इसमें किसी भी प्रकार की आपको परसेंटेज की मांग नहीं किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं, आप सभी को बता दें कि ये जो वैकेंसी है इसमें आपसे डिजायरेबल में जो है one year of experience as watchman या लास्कर ऑफ या जेस्टेनर ऑपरेटर या मेल फ्रॉम एन ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट। तो इसमें एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है वॉचमैन का या लास्कर या गेस्टरनर ऑपरेटर का। तो अगर आपके पास ये पोस्ट के लिए नहीं है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट तो आप सभी इसे अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड जो वैकेंसी है हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए है, इसमें केवल टेंथ पास मांगा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं केवल टेंथ पास मांगा गया है। अगर आप सभी हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो टेंथ पास है तो इस फॉर्म को आप सभी अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पे मेस स्टाफ के लिए है तो मेस स्टाफ के लिए भी मैट्रिकुलेशन जो टेंथ पास मांगा गया है, यानी मैट्रिकुलेशन इसमें लिखा गया है। और one year of experience as waiter या वाशर, यानी कि वेटर का अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं मेस स्टाफ में। आप सभी को बता दें कि इसमें काफ़ी सारे पोस्ट है जिसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया है, कुछ ऐसे भी पोस्ट है जिसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है। यहाँ पे एज भी आप सभी को बता दें तो एज देखिए 18 से 25 वर्ष दिया गया है, यानी सभी पोस्ट का 18 से 25 है, लेकिन जो स्टूडेंट एस सी एस टी से है उनको पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी से जो है उनको तीन वर्ष का छूट दिया गया है। तो यानी 18 से 30 वर्ष तक आपका एज होना चाहिए। अगर आप जनरल से है तो 18 से 25 रहेगा, नहीं तो ओबीसी या एस सी एस टी से है तो आपको एज में छूट मिल जाएगा। यहाँ पे एलडीसी की बात करें, एलडीसी के लिए ट्वेल्थ पास आपसे मांगा गया है, ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पे ये टाइपिंग स्पीड ऑफ 30 word per minute in English, और जो है टाइपिंग स्पीड भी आपके पास होना चाहिए, यानी कि अगर आप टाइपिंग करते हैं और टाइपिंग स्पीड पर मिनट आपको इंग्लिश में जो है 35 और हिंदी में 30 है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन टाइपिंग स्पीड की अभी ज़रूरत नहीं है। आप सभी अगर सिंपल से जो भी स्टूडेंट केवल ट्वेल्थ पास है या केवल केवल टेंथ पास है, उनके लिए मैं बता दूँ एलडीसी का फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं, हाउस कीपिंग स्टाफ के लिए कर सकते हैं। अगर आपके पास वेटर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो मेस स्टाफ के लिए कर सकते हैं। इसके बाद क्लर्क हिंदी टाइपिस्ट का फॉर्म है जो कि ट्वेल्थ पास पर है, इसे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड टू का वैकेंसी है जो कि ट्वेल्थ पास पर है, इसे भी आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद स्टोर के लिए है तो इसमें तो यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है तो शायद आपके पास ना हो तो इसे आप छोड़ दें, अगर है तो कर दीजिएगा। स्टोर कीपर के लिए भी ट्वेल्थ पास की ज़रूरत है और यहाँ पे स्टोर कीपर के अंतर्गत एक्सपीरियंस इन हैंडलिंग स्टोर, यानी कि इसमें भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया है तो आपके पास नहीं है तो इसे आप नहीं डालें। उसके बाद है लॉन्ड्री मैन के लिए, तो ये टेंथ पास पर है, इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे है कारपेंटर के लिए, तो कारपेंटर में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास अगर आईटीआई है, मैट्रिक पास है या टेंथ पास है और इसके अलावा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यानी आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो आप सभी कारपेंटर में अप्लाई कर सकते हैं। पेंटर के लिए भी आईटीआई आपके पास होना चाहिए और टेंथ पास। इसके बाद कुक के लिए भी आपके पास जो है टेंथ पास है और जो है वन ईयर का एक्सपीरियंस है अगर कुक में, तो आप सभी जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फायरमैन के लिए जो देख सकते हैं टेंथ पास होना आवश्यक है। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट के पास अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो वे कौन-कौन से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो पहला जो है हाउस कीपिंग स्टाफ कर सकते हैं, इसमें केवल टेंथ पास है। इसके बाद आप एलडीसी के कर सकते हैं, इसके बाद क्लर्क का भी कर सकते हैं, क्योंकि टाइपिंग तो बाद में मांगा जाता है, तो आप फॉर्म अप्लाई करने के बाद टाइपिंग सीख सकते हैं, ये एक मंथ दो मंथ में आप सीख जाएंगे। इसके बाद स्टेनोग्राफर ग्रेड टू के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं और पोस्ट आपको बता दूँ, यहाँ पे अगला जो पोस्ट है अगर आईटी है, आईटीआई है तो कारपेंटर पेंटर के लिए कर सकते हैं और कुक के लिए भी कर सकते हैं आप। तो कुक के लिए आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप अपने नज़दीकी से बनवा सकते हैं किसी भी होटल से। तो ये जो है यहाँ पे कुक के लिए है। और फायरमैन के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है, तो फायरमैन के लिए भी केवल टेंथ पास है। तो काफ़ी सारे पोस्ट है यहाँ पे। फिजिकल एग्जामिनेशन के बारे में भी यहाँ पे दिया गया है कि आपके पास एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और यहाँ पे जो शेड्यूल ट्राइब से है उनको 2.5 सेंटीमीटर का छूट दिया जाएगा। मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखा देता हूँ। 2.5 सेंटीमीटर एसटी कैटेगरी को छूट दिया गया है। चेस्ट इक्यासी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और जो है एक्सपेंशन करके पचासी सेंटीमीटर करना होगा। वेट पचास के जी। और यहाँ पे आप बात कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए, देखिए ये सबसे पहले तो मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया है कि ये ऑफलाइन फॉर्म है। तो ऑफलाइन है तो कहाँ कहाँ जो है आपको फॉर्म भेजना है। अगर आप मेस स्टाफ के लिए करते हैं और अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से है तो आपको इस एड्रेस पर करना है, Airforce स्टेशन रतनदा जोधपुर राज्य चौंतीस बीस ग्यारह, ये जो है इसका एड्रेस है, पिन कोड भी दिया गया है। अगर आप ओबीसी से हैं, मेस स्टाफ के लिए करना चाहते हैं तो इस एड्रेस पर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जितने भी पोस्ट है सभी का अलग-अलग एड्रेस दिया गया है। अगर आप एमटीएस के लिए करना चाहते हैं तो उसका एड्रेस अलग है, उसका यानी कि ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करने के लिए अलग एड्रेस है। इसके अलावा अगर आप एच एच के एस के लिए करना चाहते हैं जो कि टेंथ पास पर है, उसका एड्रेस यहाँ पर देख सकते हैं अलग है। तो सभी का एड्रेस अलग-अलग है। आप एक बार इस notification को ज़रूर देख लीजिएगा अप्लाई करते समय, नहीं तो आप कमेंट में आप सभी हमें बताइए कि आप कौन-कौन से पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके डिटेल में बता देंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा होगा। और यहाँ पे देखिए सभी का एड्रेस अलग-अलग दिया गया है सभी पोस्ट का। एलडीसी के लिए करना चाहते हैं तो आपको इस एड्रेस पर भेजना होगा और एमटीएस के लिए करना चाहते हैं तो इस एड्रेस पर भेजना होगा। तो काफ़ी सारा एड्रेस दिया गया है। तो ये आप notification एक बार ज़रूर देखें, उसके बाद ही फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे देख लीजिए कंप्लीट डिटेल है। यहाँ पे हाउ टू अप्लाई की बात करें तो eligible candidate can apply to any of the above force air force station of their choice. तो यहाँ पे अप्लाई के बारे में बताया गया है, मैं आपको बता देता हूँ।
या इसका लास्ट डेट कब है, तो देखिए लास्ट डेट जो है इस फॉर्म का है, last day of receipt of application in is this day from the date of advertisement in employment news. यानी कि जो अभी आपका ये notification साइट पर देखने को नहीं मिलेगा, मैं आप सभी को बता देता हूँ, ना ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में। तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये जो है एक से दो दिन में आ जाएगा। उसके बाद यानी कि अगर आपको मैं इसका डेट बता दूँ तो नेक्स्ट मंथ यानी कि अभी पंद्रह मार्च तक जो है इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह मार्च तक, पंद्रह या बारह मार्च, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर तो अभी नहीं आया है, कल या परसों में आ सकता है, तो पंद्रह मार्च तक इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए एज में छूट दिया गया है, जैसे कि तीन वर्ष का छूट ओबीसी को, पाँच वर्ष का छूट एससी एसटी को। और यहाँ पे इसके अलावा काफ़ी सारे जानकारी है, मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे देखिए सभी डिटेल दिया गया है। और यहाँ पे फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन जो है इस फॉर्म को आपको भरना है, यहाँ पे फ़ोटो लगाना है, कौन से पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं, कैंडिडेट का name, father's name, date of birth, age और यहाँ पे कास्ट। ये फॉर्म नेक्स्ट वीडियो में हम आपको फॉर्म भरने के तरीका बताएंगे कि कैसे आपको फॉर्म इसे भरना है, अगर आप सभी कमेंट करते हैं तो। और इसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे इसका ऑफिशियली notification का। और कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस पर मैं एक वीडियो बना दूंगा। और यहाँ पर देख सकते हैं यही इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जो यहाँ से शुरू होता है, फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन। इसे ही आपके भर के और जो भी आपको एड्रेस बताए हैं, काफ़ी सारे एड्रेस दिया गया है अलग-अलग पोस्ट का, तो आप सबसे पहले तो पढ़ ले, उसके बाद ही इस फॉर्म को भरे और वहाँ पे आप स्पीड पोस्ट के द्वारा पोस्ट ऑफिस के थ्रू भेज सकते हैं। तो दोस्तों यही थी वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर जरूर।